हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. I hope आप सब लोग ठीक हैं। आज की वीडियो में रेसिपी है ये बहुत ही मज़ेदार और एकदम soft and spongy marble tea cake बनाने की, जो देखने में तो इतना खूबसूरत होता ही है लेकिन टेस्ट में भी बहुत ही मज़ेदार और एकदम परफेक्ट टी टाइम पार्टनर होता है। तो चलिए शुरू करते हैं इस मज़ेदार रेसिपी को। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर 100 ग्राम बटर लिया है जो एकदम सॉफ्ट है रूम टेम्परेचर पर। इसको मैं एक से दो मिनट के लिए इस तरह से थोड़ा बीट करूँगी ताकि ये लाइट और फ्लफ़ी हो जाए। 100 ग्राम बटर को अगर आप कप से मेजर करते हैं तो ये करीबन आधा कप होता है। बटर को कुछ देर हम बीट करने के बाद इसमें शामिल करेंगे एक कप पाउडर्ड शुगर। इसको भी बटर के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। बेसिकली आपको यहाँ पर बटर और शुगर की क्रीमिंग करनी है। इसको करने में तीन से चार minute medium to high speed में आपको लगेंगे। और देखिए एकदम ये लाइट हो गया, इसका कलर भी चेंज हो गया और एकदम लाइट फ्लफी सा ये बैटर तैयार हो गया है। इसी पॉइंट तक हम इसको बीट करेंगे। अब इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे तीन अंडे। तो एक एक करके इसमें अंडे आपको शामिल करने हैं, एक साथ नहीं डालिएगा, एक एक करके डालते रहें और उसको मिक्स करते रहें। ध्यान आपको ये रखना है कि अंडे भी रूम टेम्परेचर पर होने चाहिए, एकदम फ्रिज से निकाल कर ठंडा इसमें ऐड ना करें। तो बस एक एक करके तीनों अंडों को हम यहाँ पे इसमें शामिल कर देंगे और साइड बाय साइड खूब अच्छे से इसको मिक्स करते रहेंगे। इस प्रोसेस में आप जितने अच्छे से इसको बीट करेंगे उतने ही अच्छे से एयर इसमें इनकॉर्पोरेट हो जाएगी और आपका जो केक बाद में बनेगा वो बहुत ही सॉफ्ट, एयरी और स्पॉन्जी बनेगा। ये देखिए ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अब साइड से इसको हम स्क्रेप डाउन करेंगे और अब हम इसमें डालेंगे मैदा। तो मैं यहाँ पर शामिल करूँगी one and one fourth cup मैदा और एक टीस्पून बेकिंग पाउडर। दोनों चीज़ों को इस तरह से इस हम छान के इसमें शामिल कर देंगे। मैदा डालने के बाद भी अब आपको ध्यान रखना है कि आपको इसको ओवर मिक्स नहीं करना है, बहुत ही जेंटली हम इसको मिक्स करेंगे ताकि ये सारा बैटर एक साथ हो जाए। पहले मैं स्पैचुला से कर रही हूँ और बस फिर थर्टी सेकेंड्स के लिए अपने बीटर की हेल्प से मिक्स करके इसका एक स्मूथ बैटर हम तैयार कर लेंगे। बैटर अब तैयार है। अब आपको ये करना है कि एक बोल लेंगे और आधा बैटर हम इसमें से एक साइड कर देंगे। तो बेसिकली इस तैयार किए हुए वनीला फ्लेवर बैटर को हम दो जगह पर इस तरह से डिवाइड कर लेंगे और उसमें से एक हिस्से में हम डालेंगे तीन टेबलस्पून कोको पाउडर। इसको हल्के से जल्दी से मिक्स करेंगे, बहुत ज़्यादा ओवर बीटिंग इसकी नहीं करेगा, बस थोड़ा सा जब भी खूब मिक्स हो जाए इतने लेवल तक हम इसको इस तरह से बीट करेंगे। अब उसके बाद हमें लेना है अपना बेकिंग पैन। तो मैं यहाँ पर लोफ पैन ले रही हूँ जिसको मैंने बटर से ग्रीस कर लिया है और उसमें इस तरह से एक स्पून से हम वनीला और उसी के ऊपर एक स्पून से चॉकलेट बैटर इस तरह से डालते रहेंगे। बस आप इस तरह से एक के ऊपर एक डालते रहिएगा, वो एंड में खुद ही बहुत अच्छा सा उसमें पैटर्न तैयार हो जाएगा।
ऐसे करके डाल दीजिए। आप चाहें तो उसको राउंड शेप या स्क्वायर टिन में भी बना सकते हैं, जो भी आपकी मर्ज़ी उस तरह से बना लें। मैं इसको अपने लोफ टिन में बना रही हूँ। इसी पॉइंट पर मैंने ओवन को भी ऑन कर दिया था 180 डिग्री पर 10 मिनट के लिए उसको हम प्री हीट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सारा बैटर मैंने इस तरह से डाल दिया है। ये केक अब बिल्कुल रेडी है बेक होने के लिए। हम इसको ऐसे हल्के से टैप करेंगे ताकि बैटर इवनली पूरे पैन में स्प्रेड हो जाए। और उसके बाद मैं यहाँ पर चॉकलेट सिरप यूज़ कर रही हूँ ऐसे हल्के से उस पर पैटर्न करने के लिए। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ फिर भी आपका केक टेस्टी और ख़ूबसूरत तो बनेगा ही। इसको हमें बेक करना है 180 डिग्री पर 30 टू 35 मिनट्स के लिए। 35 मिनट्स के बाद आप चेक कर लें, अगर ज़रूरत लगे तो फर्दर पाँच मिनट के लिए इसको बेक कर दें। तो यहाँ पर तैयार है बहुत ही मज़ेदार एकदम soft and spongy marble tea cake. इसको आप बनाएं और इजीली इसको कट करके एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करें और टी और कॉफ़ी के साथ इसको एंजॉय करें। बहुत ही परफेक्ट कॉम्बिनेशन होता है ये वनीला और चॉकलेट फ्लेवर का और इसका रिज़ल्ट बहुत ही सॉफ्ट, स्पॉन्जी और मज़ेदार केक होता है। इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे पूरी उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगी है तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब ज़रूर करें। इंशाल्लाह जल्दी मिलेंगे एक नई आसान और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Till then good bye and take care.